नवरात्रा हिंदू धर्म के प्रमुख और बड़े त्योहारों में से एक चैत्र नवरात्रा इस बार 2 अप्रैल से शुरू होने जा रहे हैं। और आइए दोस्तों जानते हैं कि चैत्र नवरात्रा पर घट स्थापना का शुभ मुहूर्त क्या रहेगा, किस तरह से मां दुर्गा की आपको पूजा करनी चाहिए, घर के किस कोने में पूजा करना शुभ होता है, शुभ समय और शुभ मुहूर्त तो जानेंगे। इसके अलावा घट स्थापना कैसे करनी चाहिए, घट स्थापना के लिए क्या क्या सामग्री होती है, इसकी विधि क्या है और देवी माँ की चौकी स्थापना और पूजा विधि भी जानेंगे। Navratri से संबंधित सारी कंप्लीट जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। सो पांच मिनट बने रहिएगा मेरे साथ और आइए जानते हैं Navratri से संबंधित सारी महत्वपूर्ण बातें। दोस्तों 2 अप्रैल से शुरू होकर चैत्र नवरात्रि 10 अप्रैल तक चलेगी। आपको बता दूं चैत्र नवरात्रि के पहले दिन कलश स्थापना ईशान कोण या उत्तर पूर्व कोण की दिशा में करें। इस दिशा में पूजा करना बहुत ही शुभ माना जाता है। ऐसा करने से सकारात्मकता का संचार होता है, घर में सुख समृद्धि और ऊर्जा की प्राप्ति होती है। इस बार घट स्थापना के सबसे अति उत्तम मुहूर्त की बात करें तो ये विश्व प्रसिद्ध चौगड़िया मुहूर्त है। 2 अप्रैल 2022 को सुबह सात बजकर पैंतालीस मिनट से नौ बजकर पंद्रह मिनट तक, यानी कि पौने आठ बजे से लेकर सवा नौ बजे तक अति उत्तम शुभ मुहूर्त रहेगा, जिनमें सरकारी गैर सरकारी नौकरी पेशा लोगों और बीमारी से ग्रस्त व्यक्तियों के लिए भी ये बहुत ही शुभ मुहूर्त है। उनके लिए उन्नति के रास्ते खुलेंगे। इसके बाद दूसरा घट स्थापना का मुहूर्त आता है दोपहर बारह बजकर पंद्रह मिनट से, यानी कि सवा बारह से दोपहर सवा तीन बजे तक। यहाँ पर भी तीन बहुत ही शानदार चौगड़िया मुहूर्त होंगे, चर, लाभ और अमृत। इसमें भी आप पूजा कर सकते हैं। इसी समय से पहले सवा ग्यारह बजे से अभिजीत मुहूर्त भी चालू हो जाएगा। तो अगर आप सवा ग्यारह बजे भी पूजा करते हैं तो ये भी अति उत्तम मुहूर्तों में से एक है, अभिजीत मुहूर्त। अच्छा दोस्तों, घट स्थापना कैसे करनी चाहिए? सबसे पहले तो आपको बता दूं, घट स्थापना शुभ समय में करने से अति शुभ फल मिलता है। मां दुर्गा की चित्त मन से पूजा करने से समस्त मनोकामनाओं की पूर्ति होती है और देवी मां का आपके घर में वास होता है। घट स्थापना कैसे करनी चाहिए, क्या इसकी विधि है? आपको बता दूं, Navratri में घट स्थापना का बहुत महत्व है। Navratri की शुरुआत में घट स्थापना की जाती है। कलश को सुख समृद्धि ऐश्वर्य देने वाला तथा मंगलकारी माना जाता है। कलश के मुख में भगवान विष्णु, गले में रुद्र, मूल में ब्रह्मा और मध्य में मां देवी शक्ति का निवास माना जाता है। Navratri के समय ब्रह्मांड में उपस्थित शक्तियों का घट में आवाहन करके उसे कार्यरत किया जाता है। इससे घर की सभी विपदादायक तरंगे नष्ट हो जाती हैं और घर में पॉजिटिव एनर्जी, सुख शांति और समृद्धि का निवास होता है। घट स्थापना की सामग्री क्या है? जो बोने के लिए इस्तेमाल किया जाने वाला मिट्टी का पात्र बिल्कुल साफ होना चाहिए। सबसे पहले तो जो मिट्टी का कलश आता है ना, वो लेना है आपको। उसमें कंकर आदि ना डालें। उस मिट्टी के कलश में जो बोने वाले गेहूं जो वगैरह आते हैं ना, वो भी आगे डालने पड़ेंगे, तो उनको भी आप पास में रख लें। घट स्थापना के लिए मिट्टी का कलश या फिर तांबे का कलश भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। कलश में आपको क्या क्या भरना, अब ध्यान में समझिएगा आप। शुद्ध जल, गंगा जल, रोली, मोली, पूजा में काम आने वाली साबुत सुपारी और कलश में रखने के लिए सिक्का, किसी भी प्रकार का ले सकते हैं आप। कुछ लोग चांदी या सोने का सिक्का भी रखते हैं। इसके अलावा आम के पत्ते कलश को ढकने के लिए ढक्कन मिट्टी का या तांबे का इस्तेमाल कर सकते हैं। ढक्कन में रखने के लिए साबुत चावल, नारियल, लाल कपड़ा, फूल माला, फल तथा मिठाई, दीपक और धूप अगरबत्ती आपको लेनी है।
विधि क्या है इसकी घट स्थापना की, तो आपको बता दूं, सबसे पहले जौ बोने के लिए एक ऐसा पात्र लें जिसमें कलश रखने के बाद भी आसपास जगह रहे। यह पात्र मिट्टी की थाली जैसा हो श्रेष्ठ होता है। मतलब कि आपको कलश को एक मिट्टी की बड़ी थाली में रखना है, ठीक है ना। और कलश के चारों तरफ जो जगह बचेगी ना, उसमें आपको मिट्टी की एक परत बिछा देनी है। वहां पर जौ या गेहूं उगाने हैं हमें, इसलिए उनको बोना पड़ेगा। मिट्टी शुद्ध होनी चाहिए, पीली मिट्टी जो आती है वो ले तो और ज्यादा अच्छा है। पात्र के बीच में कलश रखने की जगह छोड़कर बीज डाल दें, फिर एक परत और मिट्टी बिछा दें, फिर जौ डाल दें, फिर से मिट्टी की परत बिछाएं और अब इस पर जल का छिड़काव करें। अब कलश को आपको बीच में रखना है, समझ रहे हो ना, मतलब एक थाली की तरह, एक थाली में चारों तरफ घेरे में तो आपको मिट्टी डालकर जो गेहूं बो देने हैं, बीच में जो जगह बचेगी उसमें कलश रखना है। कलश पर स्वास्तिक बनाएं, यानी कि जो हमारा साठिया का चिन्ह होता है ना, हिंदू धर्म का स्वास्तिक चिन्ह, वो बनाना है। कलश के गले में मोली बांधें। अब कलश को थोड़े गंगा जल और शुद्ध जल से पूरा भर दें। अब कलश में साबुत सुपारी, फूल, सिक्का डालें। अब कलश में आम के पत्ते डालें और कलश में पत्तों को इस तरह से लगाएं ताकि उसका कुछ हिस्सा बाहर की ओर दिखाई दे, मतलब पत्ते आधे बाहर होने चाहिए, आधे अंदर होने चाहिए। चारों तरफ पत्ते लगाकर ढक्कन लगा दें। इस ढक्कन में अक्षत यानी कि साबुत चावल डालें। अब नारियल तैयार करें। नारियल को लाल कपड़े में लपेटकर मोली बांध दें। इस नारियल को कलश पर रखें। नारियल का मुंह आपकी तरफ होना चाहिए। यदि नारियल का मुंह ऊपर की तरफ हो तो उसे रोग बढ़ाने वाला माना जाता है, नीचे की तरफ हो तो शत्रु बढ़ाने वाला माना जाता है, पूर्व की ओर हो तो धनानी वाला माना जाता है। और इसीलिए नारियल के मुंह को आप अपनी तरफ रखें। बता दूं, नारियल का मुंह वह होता है जहां से वह पेड़ से जुड़ा होता है। अब यह कलश जो उगाने के लिए तैयार किए गए पात्र के बीच में रख देना है, ठीक है ना। देवी माँ की चौकी स्थापना और पूजा विधि क्या है तो भी आपको बता दूं, लकड़ी की एक चौकी को गंगा जल और शुद्ध जल से धोकर पवित्र कर लें। चौकी को साफ कपड़े से पोंछकर उस पर लाल कपड़ा बिछा दें। इसे कलश के दाईं तरफ रखें। चौकी पर माँ दुर्गा की मूर्ति अथवा फोटो फ्रेम युक्त तस्वीर आप ले सकते हैं। माँ को लाल चुनरी ओढ़ाएं, फूल माला चढ़ाएं। अब धूप दीपक आदि जलाएं। नौ दिन तक जलने वाली माता की अखंड ज्योति भी जलाएं। संभव न हो तो आप सिर्फ पूजा के समय ही दीपक जला सकते हैं, अगर संभव हो तो आप अखंड ज्योति भी जला सकते हैं। अब देवी माँ को तिलक लगाएं। माँ दुर्गा को वस्त्र, चंदन, सुहाग के सामान आदि यानी कि हल्दी, कुमकुम, सिंदूर, अष्टम गंध ये अर्पित करें और काजल भी लगाएं। मंगलसूत्र, हरी चूड़ियां, फूलमाला, इत्र, फल, मिठाई आदि भी अर्पित करें। और प्रतिदिन यानी कि रोजाना नवरात्रा के नौ ही दिन श्रद्धानुसार दुर्गा सप्तशती के पाठ, देवी माँ के स्त्रोत, दुर्गा चालीसा का पाठ और सहस्त्रनाम आदि का पाठ करें या सुने। अब एक मिट्टी का पात्र और लीजिए, उसमें गोबर के उपले को जलाकर अग्यारी जलाएं। घर में जितने सदस्य हैं उन सदस्यों के हिसाब से लौंग के जोड़े बनाएं। लौंग के जोड़े बनाने के लिए आप बतासों में लौंग लगाएं, यानी कि एक बतासे में दो लौंग, ये एक जोड़ा माना जाता है। जो लौंग के जोड़े बनाए हैं फिर उसमें कपूर और सामग्री चढ़ाएं और अग्यारी प्रज्वलित करें। अग्यारी इस तरह से आपको तैयार करनी है। रोजाना देवी माँ की सपरिवार आरती करें। पूजन के उपरांत वेदी पर बोए अनाज पर थोड़ा सा जल अवश्य छिड़कें। रोजाना देवी माँ का पूजन करें और जौ वाले पात्र में जल का हल्का छिड़काव करें। जल बहुत अधिक या कम ना छिड़कें, इतना जल हो कि जो अंकुरित हो सके, मतलब ये अंकुरित जो शुभ माने जाते हैं। यदि इनमें से किसी अंकुरण का सफेद रंग हो तो ये बहुत ही शुभ माना जाता है। चैत्र नवरात्रा के नौ ही दिन और इनकी तिथियां कौन कौन सी हैं ये भी आप देख सकते हैं। Navratri का पहला दिन प्रतिपदा एकम घट स्थापना होती है। इस दिन माँ शैलपुत्री की पूजा की जाती है। दो अप्रैल 2022 को रहेगा ये दिन। अच्छा, इसके बाद नवरात्रा का दूसरा दिन द्वितीया माँ ब्रह्मचारिणी की पूजा की जाती है, ये तीन अप्रैल को रहेगा। इसके बाद Navratri का चौथा दिन चार अप्रैल को तृतीया रहेगी। इस दिन माँ चंद्र घंटा की पूजा की जाती है। फिर पांच अप्रैल को चतुर्थी नवरात्र का चौथा दिन और इसमें माँ कुष्मांडा की पूजा की जाती है। फिर छह अप्रैल को पंचमी नवरात्रा का पांचवा दिन, इस दिन माँ स्कंद माता की पूजा की जाती है। फिर सात अप्रैल को षष्ठी यानी कि छठ नवरात्रा का छठा दिन, इस दिन माँ कात्यायनी की पूजा की जाती है। फिर आठ अप्रैल को Navratri का सातवां दिन सप्तमी, इस दिन माँ कालरात्रि की पूजा की जाती है। फिर नौ अप्रैल को Navratri का आठवां दिन अष्टमी, इस दिन माँ महागौरी और दुर्गा महाअष्टमी की पूजा की जाती है अष्टमी के दिन। फिर नौ अप्रैल को Navratri का नौवां दिन रामनवमी भी हो जाती है। इस दिन माँ सिद्धिदात्री की पूजा की जाती है और Navratri पारण रहेगा दस अप्रैल को। ओके, तो उम्मीद है दोस्तों Navratri से संबंधित ये महत्वपूर्ण जानकारियां आपको जानने मिली होगी। हिंदू सनातन धर्म की परंपरा के मुताबिक Navratri की पूजा बहुत महत्वपूर्ण मानी जाती है। आप भी अपने घर में माँ दुर्गा की जैसे भी हो, आपसे जैसी भी श्रद्धा है, उस अनुरूप पूजा जरूर करें। वीडियो को लाइक और शेयर करें और कमेंट बॉक्स में जय माता दी जरूर लिखिएगा। बाकी हम सभी की प्रार्थना है आप पर माँ देवी की कृपा बनी रहे। हैप्पी नवरात्रा, Navratri की हार्दिक शुभकामनाएं आप सभी को। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।